नमस्का दोस्तों तो क्यासे आप लोग अगर आपके मान में ऐसा क्यालता कि Mediatek Helio G8T और Samsung का सबसे प्यारा प्रोसेसर जो कि Exynos 9611 इस दोनों प्रोसेसर में से कौन से सबसे बैतर है तो आप बिल्कुर सही जगे पर आए इस वीडियो में आज मैं आपको दिखाऊंगा Helio G8T और Exynos 9611 दोनों में से कौन सब से बैतर है और क्यू सब से बैतर है तो चलिए शुरू करते है आज का वीडियो और यह वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप गैजरोल चले पर नहे हैं तो चैनके सब्सक्राइब कर अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो कर लाइक दे देना अगर वीडियो ना पसंद आए तो वीडियो कर दिजलाइक दे दे देना तो चले शुरू करते है आज का वीडियो अगर मैं दोनोर प्रोसेसर के कोर कॉर्ण के बाद करूँ तो हीलियो जीटी में दो हाई पार्प्रमेंस कोटेक्स A75 Core ू half 2.0 GHz एक्सिनुस 9 611 और 4 पूरान जेनरेशन का kोटेक्स A53 3 गीडियो 1.7 तो Corp Configuration के मवल है हीलियो जीटी औबियसली कीविद्टी में क्यूंकि यहाँ पर बहुती बटर जेनरेशन का प्रोसेसर कोर इस्थमल किया गया है अगर मैं donor processor के RAM support की बात करूँ तो Helio G80 में dual channel LPDDR4X RAM यूज किया गया है जिसका speed है 1800 MHz लेकिन Exynos 9611 में dual channel LPDDR4X RAM का यूज किया गया है लेकिन इसमें जो RAM का speed बहुत है दरसल 1600 MHz तो RAM speed के मामले में Helio G80 obviously better अगर मैं donor processor के memory support की बात करूँ तो Helio G80 में EMMC 5.1 memory type का support है लेकिन Exynos 9611 में EMMC 5.1 और UFS 2.1 दोनों का ही support है तो memory support के मामले में Exynos 9611 थोड़ा सा बेठर है अगर मैं camera support की बात करूँ तो Helio G80 में single camera में 48MP का support मिलता है लेकिन dual camera में 16-16MP camera का support मिलता है और Exynos 9611 में single camera में 64MP और dual camera में 16-16MP camera का support है तो इसका मतलब maximum camera support के मामले में Exynos 9611 बेठर है किकि Helio G80 कभी भी किसी smartphone में नहीं आ सकता जहाँ पर 64MP quad camera setup यूज होता है अगर मैं दोनों processor के video capture की बात करूँ तो Helio G80 2K video 30fps पे और Full HD video 60fps पे capture कर सकता है लेकिन Exynos 9611 4K video 120fps पे और Full HD video 480fps पे और HD video 720fps पे capture कर सकता है तो video capture के मामले में obviously आपर Exynos 9611 बेठर है अगर मैं दोनों processor के display support की बात करूँ तो अगर देख सकते है Helio G80 में हमें Full HD plus तक का display का support मिलता है लेकिन Exynos 9611 में हमें जो display support है बोधर असल WQXGA जिसका resolution हम देख सकते है कि resolution के मामले में Exynos 9611 better quality display को support करता है अब हम देखते है दोनों processor का network support Helio GT में हमें Cat 7 download link मिलता है जिसका speed है 300 Mbps और Cat 13 upload link मिलता है जिसका speed है 150 Mbps लेकिन Exynos 9611 में हमें मिलता है Cat 12 download link जिसका speed है 600 Mbps और Cat 13 upload link जिसका speed है 150 Mbps और दोनों में Bluetooth 5.0 और Dual Wi-Fi bank का support है जिसका अब नेटवर्क support के मामले में Exynos 9611 थोरा सा बिटारे अब हम देखते है दोनों processor का सबसे main चीज़ जो के graphics card Helio GT का जो graphics card बहु है Mali G52 MC2 जो की रन करता है 950 Mbps पे और Exynos 9611 में यूज किया गया है Mali G72 MP3 जो की रन करता है 850 Mbps पे अगर मैं दोनों processor के GPU speed की बात करूँ Helio GT का GPU processing power बहु है 54.4 Gflops और Exynos 9611 का GPU processing power बहु है 86.4 Gflops ये Gflops मतलब जब आप कोई game खेलता है या फिर कोई graphics का काम आपके phone में ज्यादा करते तो उस बाग कितना जल्दी effect load होता है कितना जल्दी आपका video render होता है या फिर game खेलने के पास सामने बाला picture कितना जल्दी आपके सामने प्रोसेस होता है ये सब कुछ इस Gflops speed के उपर डिपेंड करता है तो Gflops speed के मामले में Exynos 9611 बेटारे और अगर मैं Antutu GPU score की बात करूँ तो आप देख सकते हिलियो जीटी आंटूट भर्षान 8 में स्कोर करता है 2,00,000 के आसपास और Exynos 9611 आंटूट भर्षान 8 में स्कोर करता है 1,58,000 के आसपास तो देख सकते हैं Antutu score के मामले में हिलियो जीटी बेटारे क्योंके Exynos 9611 में जो overall CPU code इस्तिमाल हुआ है वो बहती पूराने जनेरेशन का है इसलिए Helio GAT यहां पर जीट जाता है और अगर मैं Geekbench score की बात करूँ तो यहां पर आप देख सकते हिलियो जीटी का सिंगल कोर स्कोर है 360 लेकिन माल्टी कोर स्कोर है 1300 और Exynos 9611 का सिंगल कोर स्कोर है 347 और मल्टी कोर स्कोर है 1260 यहां पर भी Helio GAT जीट जाता है क्योंकि इसमें better generation CPU core को इस्तिमाल किया गया है तो आप बढ़ी है इस वीडियो के confusion की अपने पूरे वीडियो में देख लिया कुछ मामले में Exynos 9611 बढ़ी है क्योंकि इसमें better generation processor core को इस्तिमाल किया गया है अगर मैं GPU बंदाद ग्राफिक्स काट की बात करू तो यहां पर Exynos 9611 बढ़ी है तो आज का वीडियो तेक उमीदेख कोंबरेशन कोई पसंदा है होगा फ्यूचर में आपको आसे कॉनकों से कॉमेशन देखना चाहते मुझे निसे कॉमेशन करें में बताना मैं उसके उपर वीडियो ज़रूर बनाऊंगा तो मिलते अगली वीडियो पे तब तक stay tuned and always remember think positive, be positive, thank you